इस समय उल्जन इस बात की है कि सोना खरीदें या ना खरीदें आगे सोने के कहां होंगे दाम और क्या उनको रिटन मिलेंगे या फिर जिनके घर में शादियां हैं उनके लिए सबसे बड़ी उल्जन है कि क्या सोना 32,300 के भाव पे खरीदना चाहिए या फिर थोड़ा और सस करते हैं और ओर आल देखे सोने के बारे में थोड़ा फंडामेंटल समझते हैं लगभग 4,370 टन 2018 में सोना कंज्यूम हुआ था वर्ड वाइट और इस साल भी लगभग इसपक्टेशन इतना ही है कि इतना ही सोना इस बार फिर से कंज्यूम होगा और कंज्यूम करने की बा इंटल इंपोर्ट किया जाता है वो है सोना अब और यहां पर इस बार शादियों का सीजन लंबा है रूपी में यहां पर इस समय वीकनेस है इलेक्शन सर पर हैं ट्रेड वार की वज़ा यह सारे कारण ऐसे बनते जा रहे हैं जिससे की सोने में कंटीनिवस तेजी देखने को मिल रही है फिलहाल अगर फ्यूचर की बात करें तो इन्वेस्मेंट की बात करें तो जो जो जोलरी के लिए खरीदना चाते हैं मुझे लगता है कि यह सही टाइम है आप 32,000 से 31,500 के बीच में अगर आपको फिजिकल रेट में सोना मिलता है तो ज़रूर टॉलर तक का ट्रेड होता हुआ नजर आएगा यानि कि आगे आने वाले समय में सोना सस्तार नहीं है